दिल्ली की केजरीवाल सरकार और उसके कुछ अफसरों के बीच में जो टकराव शुरू हुआ था वो कुछ थमता या खत्म होता हुआ सा नजर आ रहा है। दिल्ली सरकार सूत्रों के मुताबिक दिल्ली में बुधवार को सिविल सर्विस बोर्ड की बैठक हुई थी, जिसमें सेक्रेटरी सर्विसेज आशीष मोरे को उनके पद से हटाए जाने के मामले पर अधिकारियों ने असहमति नहीं जताई, जिसके बाद दिल्ली सरकार ने सेक्रेटरी सर्विसेज के पद से आशीष मोरे को हटाकर ए के सिंह को सेक्रेटरी सर्विसेज नियुक्त करने की जो फाइल है, जो प्रस्ताव है, वो उपराज्यपाल को भेज दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने 11 मई के अपने आदेश में यह स्पष्ट किया था कि केवल तीन विषयों को छोड़कर, पुलिस, लॉ एंड ऑर्डर और लैंड, इन तीनों को छोड़कर बाकी सभी विषयों में जो दिल्ली के उपराज्यपाल हैं वो दिल्ली की चुनी हुई सरकार की एड एंड एडवाइस यानी कि सलाह मानने के लिए बाध्य हैं। यानी कि अब ये माना जाए कि ये केवल एक फॉर्मेलिटी होनी चाहिए कि जो केजरीवाल सरकार है उसने ये प्रस्ताव भेजा है और उपराज्यपाल जो हैं उसको मंजूर करके भेज देंगे। तो फिलहाल ऐसा लग रहा है जो टकराव शुरू हुआ था वो कुछ कम हो गया है। ध्यान देने वाली बात यहां पर यह है कि 11 मई, गुरुवार 11 मई को जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, सुप्रीम कोर्ट की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने यह आदेश सुनाया कि दिल्ली में सर्विसेज चुनी हुई सरकार का अधिकार क्षेत्र है, तो उसके कुछ ही घंटों के भीतर जो दिल्ली सरकार है, दिल्ली की केजरीवाल सरकार है, उसने सबसे पहला जो ट्रांसफर किया वो यही था, आशीष मोरे को उनके सेक्रेटरी सर्विसेज के पद से हटाकर ए के सिंह को जो है सेक्रेटरी सर्विसेज नियुक्त करने का जो है उन्होंने आदेश दिया। लेकिन ये आदेश लागू नहीं हो पाया, जिसके चलते अगले ही दिन, ठीक अगले ही दिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश के ठीक अगले ही दिन केजरीवाल सरकार फिर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई और ये आरोप लगाया कि केंद्र सरकार सुप्रीम कोर्ट के आदेश को लागू नहीं करवा रही है और कोर्ट की अदालत की अवमानना कर रही है। तो उसके बाद से अब तक दो चीजें अहम हो चुकी हैं। शुक्रवार जब सुप्रीम कोर्ट केजरीवाल सरकार चली गई थी, एक तो जो उपराज्यपाल हैं उन्होंने सर्विस मामलों की सभी फाइल ये कहते हुए कि सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मद्देनजर जो सर्विस मामलों से जुड़ी सभी फाइलें हैं वो उपराज्यपाल सचिवालय ने दिल्ली सरकार को भेज दी हैं ताकि वो इसमें कार्रवाई करें, क्योंकि यही कोर्ट का ऑर्डर था। यानी कि उपराज्यपाल इससे सहमत हो गए हैं कि हाँ ऑर्डर यही है, तो उन्होंने सारी फाइलें सर्विस मैटर्स की सारी दिल्ली सरकार को भिजवा दी। और दूसरा जो सबसे पहला विवाद शुरू हुआ था वो आशीष मोरे के ऊपर ही हुआ था कि, कि वो सेक्रेटरी सर्विसेज के पद से उनको हटाया गया था और दूसरे व्यक्ति को जो है, दूसरे आईएएस अफसर को उनके पद पर लाया जा रहा था। तो इसको लेकर जो है ये आदेश जो है सरकार का लागू नहीं हो पा रहा था और उसके बाद में सिविल सर्विस बोर्ड की बैठक भी बुलाई गई। तो जब उसकी बैठक में दिल्ली सरकार सूत्र बता रहे हैं कि उसमें अधिकारियों ने असहमति नहीं जताई है, यानी कि कुछ सहमति बन गई है। तो अब ये उम्मीद करनी चाहिए कि जो चुनी हुई सरकार है और जो अधिकारी हैं वो मिलकर काम करेंगे और कम से कम टकराव की स्थिति जो है वो कम ही देखने को मिले, क्योंकि टकराव अगर ज़्यादा होता है तो फिर ऐसा प्रतीत होता है कि काम नहीं हो रहा है, केवल टकराव ही हो रहा है। तो हम उम्मीद करते हैं कि अभी के लिए जो हम कह रहे हैं कि ये टकराव जो है वो खत्म हो गया हो, कम से कम अभी के लिए तो ये खत्म हो ही गया हो। Sharad Sharma, NDTV India.